नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल फर्स्ट इन्वेस्टमेंट पे और मैं हूं आपका मेंटोर shivansh bhasin. आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर आप लोगों ने कोई भी अपनी पोजीशंस बना के रखे हुई, अगर आप लोगों ने कोई भी कैश के अंदर ट्रेड्स लेकर रखे हुए हैं या फिर अगर आप लोगों का कोई भी पोर्टफोलियो है, सो उसको कैसे हेज करा जाए जो कि अपकमिंग हम लोगों को लग रहा है कि मार्केट पे करेक्शन आ सकता है। इसका रीजन क्या है अगर मार्केट में करेक्शन आने का? अगर आप लोग देख पाएंगे इधर साइड तो आप लोगों को दिख रहा होगा कि ताइवान की मार्केट ऑलमोस्ट 8% का फॉल करी है ड्यू टू इन्फ्लेशन। इन्फ्लेशन की वजह से हम लोग देख रहे हैं यूएस की मार्केट के अंदर एक फियर आ गया, उसकी वजह से यूएस मार्केट में एक करेक्शन देखने को मिला। ताइवान के अंदर हम लोगों ने देखा कि कोविड के केसेस के फियर आ रहे हैं। सो अभी ऑल ओवर द एशिया अगर हम लोग बात करें तो स्टॉक मार्केट के अंदर एक फियर है जिसकी वजह से हम लोग एक डाउन साइड देख रहे हैं। सो यस, वो हमारी मार्केट को भी इम्पैक्ट कर सकता है। सो हमारी मार्केट को भी एक फॉल या एक करेक्शन मिल सकता है। सो उस पर अगर आप लोगों ने कोई भी ट्रेड्स ले रखे हो सो उसको कैसे हेज करा जाए, बिकॉज अगर मार्केट फॉल करेगी तो आपके भी होल्डिंग्स पे लॉसेज आपको शो होना स्टार्ट होंगे। सो उन्हीं लॉसेज को कैसे मिनिमाइज करा जाए और कम से कम मिनिमाइज कर दे कि आपको वो लॉसेस शो ना करे, उसके लिए मैं ये एक स्ट्रैटेजी लेकर आया हूँ जो कि आप मई एंड तक होल्ड करके रख सकते हैं या फिर जब तक हमें लगता है कि इसको एग्जिट नहीं करा जा सकता। ओके, सो मैं ये स्ट्रैटेजी आपके साथ शेयर करूंगा। प्लस इस वीडियो में हम लोग एक और बात करेंगे कि निफ्टी बैंक निफ्टी कहां तक और गिर सकता है, कैसे ट्रेड लेना है मार्केट के अंदर, अगर गैप डाउन आता है तो गैप डाउन को फिर कैसे ट्रेड करना है, क्या वहां से बाउंस बैक आ सकती है और ज़्यादा गिर सकता है, ये सारी बातें करेंगे और सारी चीज़ों को इस वीडियो में समझेंगे। सो चलिए स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम और बढ़ते हैं अपने चार्ट्स के सेटअप की तरफ। सो, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हम लोग अपने चार्ट्स के सेटअप पे आ चुके हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को सारे एशियन मार्केट के इंडेक्सेस दिखाना चाहूंगा कि उन पे किस तरीके से फॉल आ रहा है। ओके, सबसे पहले बात करते हैं यूएस की। सो मैं डेली चार्ट्स ओपन कर लेता हूं। यहां पर आप क्लियरली देख सकते हैं आपको यहां पर फॉल शो कर जाएगा। ठीक है, सो आप देख सकते हैं एक सिंपल हम लोग देख रहे हैं ऊपर एक शूटिंग स्टार दिखा, उसके बाद हम लोग देख रहे हैं कि यहां से करेक्टली एक नीचे ट्रेंड इसका स्टार्ट हो गया डाउ जोन्स का। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें नैस्डैक की, तो नैस्डैक पे भी आप यहाँ पर क्लियरली देख सकते हैं आपको यहाँ पर भी एक 14,000 के लेवल से ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 13,000 तक आ चुका है नैस्डैक भी। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें एस एन पी की, तो एस एन पी पे भी आप लोग एक फॉल देख रहे हैं।
और इसके अलावा अगर हम लोग बात करें फिटसी की, तो फिटसी पे भी आप लोग देख सकते हैं एक फॉल आ रहा है। ये एशियन मार्केट्स के हैं। एंड इसके अलावा बात करें ताइवान मार्केट की, सो ताइवान पे अगर आप ताइवान का इंडेक्स देखेंगे तो कल के ट्रेडिंग सेशन के अंदर अंदर ये 16,500 से गिरते गिरते 15,200 आ चुका है। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 8% का करेक्शन हम लोगों ने इस एक ही दिन के अंदर देखा। ये रिकवर कर गया था, बट ये जो शार्प फॉल है इसकी वजह से हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हमारी मार्केट भी ज़्यादातर नीचे गिर सकती है। इसके अलावा बात करते हैं निकई की, तो निकई को आप लोग देख सकते हैं ऑलमोस्ट 29,600 से 27,600 आ चुका है। ऑलमोस्ट 2,000 पॉइंट्स का करेक्शन विद इन 3 डेज के अंदर ये दे चुका है। ठीक है, हैंगसेंग की बात करते हैं तो हैंगसेंग भी आप देख सकते हैं, हम आज देख रहे हैं कि एक शार्प करेक्शन, एक शार्प फॉल यहाँ पर भी हमें देखने को मिल रहा है। इसके अलावा बात करते हैं कुछ डॉलर इंडेक्सेस की। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगर मैंने यूएस डॉलर इंडेक्स ओपन करा हुआ है और ये यहाँ से बढ़ना स्टार्ट कर रहा है, देख रहे हैं। अब जब भी डॉलर इंडेक्स बढ़ना स्टार्ट करता है तो वो हमारी मार्केट के लिए नेगेटिव इंपैक्ट करता है। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं एक सपोर्ट लिया और यहाँ से बढ़ना स्टार्ट कर रहा है, तो ये एक रीजन हो सकता है हमारी मार्केट को भी इंपैक्ट कर सकता है। दूसरी चीज, अगर हम लोग बात करते हैं बॉन्ड यील्ड्स की, सो बॉन्ड यील्ड्स पहले बहुत ज़्यादा चर्चे में आ रहती थी, अभी भी ये दोबारा आने वाली है। अब आप देख सकते हैं इस लेवल से मैं आपको दिखाता हूँ बॉन्ड यील्ड्स। सबसे पहले बात करते हैं 10 ईयर बॉन्ड यील्ड्स की। सो यूएस के 10 ईयर बॉन्ड यील्ड्स पे आप देख रहे हैं एक शार्प फॉल, एक शार्प फॉल आया, उसके बाद इसने एक double bottom type of scenario बनाया और दोबारा यहाँ से ऊपर जा रहा है। अब आप देख सकते हैं ट्वेल्थ ऑफ मई को, अकेले ही सिर्फ ट्वेल्थ ऑफ मई को हम लोगों ने देखा कि बॉन्ड यील्ड्स के अंदर अंदर कम से कम 5.5% की मूवमेंट हमें देखने को मिली है और उसकी वजह से यूएस मार्केट पे इन्फ्लेशन का फियर आया और वहां पर हम लोगों ने देखा कि मार्केट पे एक फॉल देखने को मिला। इसके अलावा अगर हम लोग इंडिया के 10 ईयर बॉन्ड्स की बात कर लेते हैं तो ये भी कंटिन्यूसली ऊपर ही ऊपर जा रहा है, which is not a very good sign. अब बात करते हैं गाइस हमारी मार्केट ने कैसा परफॉर्म करा है। सो, हमारी मार्केट का अगर मैं सेंसेक्स की बात करूं तो इसने कुछ भी फॉल नहीं करा है अभी। आप देख रहे हैं ये बिल्कुल साइडवेज है। आपको यहाँ पर क्लियरली दिख रहा होगा कि हमारी सेंसेक्स बिल्कुल साइडवेज के अंदर काम कर रही है। ये देख रहे हैं एक रेंज के अंदर बिल्कुल काम कर रही है। सो, हमारी मार्केट ने अभी तक एक भी फॉल नहीं दिया है। सो, क्या अगर इस रेंज का ब्रेकडाउन आता है तो क्या एक फॉल हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं? डेफिनेटली अगर इस रेंज का एक ब्रेकडाउन आता है तो हम लोग एक फॉल एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बैंक निफ्टी की बात करें सो बैंक निफ्टी ने भी अभी तक कोई तमीज वाला फॉल नहीं दिया है within a couple of days, आप यहां देख पा रहे होंगे। सो हमारी मार्केट अभी सब मार्केट्स की बात करें तो हमारी मार्केट थोड़ी स्टेबल है। सो यानी कि अगर हमारी मार्केट इतने टाइम से नहीं गिर रही है, जब ये मार्केट्स गिर रही थी, तो अगर एक फॉल आता भी है तो वो ज़्यादा टाइम सस्टेन नहीं करेगा। मतलब मैं आपसे कह रहा हूँ एक ड्यूरेशन अगर हम मान के चले तो वो ज़्यादा टाइम सस्टेन नहीं करेगा, मैक्स टू मैक्स 2 हफ्ते। सो ऑलमोस्ट 15 तारीख हो ही गई है तो ये महीना सस्टेन कर सकता है ये करेक्शन, एंड इसके बाद दोबारा हम लोग एक अप मूव देख सकते हैं।
किस तरीके से ट्रेड लेना है, क्या करना है, वो सारी बातें करेंगे। एंड उसके बाद हम लोग एक बैंक निफ्टी के ऑप्शन स्ट्रैटेजी के ऊपर चलेंगे, जहां पर मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे आप अपनी पोजीशंस को अपनी हेजिंग करके चल सकते हैं। जो एग्जैक्ट ये ऑप्शन स्ट्रैटेजी है, ये मैंने अपने खुद के क्लाइंट्स को वेडनेसडे को प्रोवाइड करवाई थी। जब मैंने वेडनेसडे को लाइव सेशन करा था यूट्यूब के अंदर, मैंने वहां पर भी आप लोगों को एक हिंट दिया था और वहां पर मैं आप लोगों को अभी भी दोबारा एक बार ये बता रहा हूं। ओके, सो सीधा चार्ट्स की तरफ चलते हैं, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। ओके, या सबसे पहले हम लोग बात करते हैं निफ्टी के। तो निफ्टी पे अगर हम लोग चेक करेंगे तो निफ्टी किस तरीके से परफॉर्म कर रहा है उसके बारे में सबसे पहले बात कर लेते हैं। आप देख सकते हैं निफ्टी भी एक रेंज के अंदर कंसोलिडेट कर रहा है, एग्जैक्ट अपने हाइस के पास ही ट्रेड कर रहा है। I am not saying कि 15,400 का जो हाई था वो, बट अपने प्रीवियस स्विंग हाई के आसपास ही ट्रेड कर रहा है और that is also considered as a bullish phase. ये भी एक बुलिश फेस में है, मतलब अभी भी हम लोग देख सकते हैं कि ये ज़्यादा ऊपर नहीं गया है, नीचे नहीं आया है, सॉरी। अब यहाँ पर ट्रेड किस तरीके से करना है, ठीक है, तो मैं ये दोनों लाइंस को सबसे पहले हटा देता हूं एंड चेक करते हैं कि चल क्या रहा है एक्चुअल मार्केट के अंदर। Okay, so just wait a second, मैं यहाँ पर ये लाइंस के लिए आप लोगों के लिए रिमूव कर देता हूँ, आप लोगों के लिए और क्लियर हो जाए। यहाँ पे अगर हम लोग चेक करें सो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट ये देख रहे हैं ये एक रेंज के अंदर काम कर रही है। ये जो ग्रीन कलर का आप जोन देख रहे हैं ये एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। हम लोग अगर बात करें ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट ट्वेंटियथ मार्च से ये स्टॉक इंडेक्स ने जब से ये फॉल करा है इस पर्टिकुलर लाइन के ऊपर अभी तक क्लोजिंग देखने को नहीं मिली है। आप देख पा रहे होंगे मल्टीपल टाइम्स इसने ट्राई करा है बट इसके ऊपर क्लोजिंग देखने को नहीं मिली है। अब यहां पर एक नेगेटिव साइन आता है। उसके अलावा अगर हम लोगों ने एक ट्रेंड लाइन नीचे से ड्रॉ करी हुई है तो एग्जैक्ट उसने इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन दिया है कल के ट्रेडिंग सेशन के अंदर, और एक साइकोलॉजिकल लेवल जो कि 14,700 रुपए का है, 14,700 रुपीस का एक साइकोलॉजिकल लेवल था, उसके नीचे जाके इसने क्लोजिंग करी है। किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं, कहां तक आ सकता है, वो सारी बातें करते हैं। सबसे पहले आप देखेंगे तो इसने एक डबल टॉप टाइप सिनेरियो भी क्रिएट करा है। आप अगर देखेंगे तो यहां पर इसने एक डबल टॉप टाइप सिनेरियो को भी क्रिएट करा है एंड यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि यहां से एक फॉल आ सकता है। कैसे आ सकता है मैं दिखाता हूं। ये देखिए यहां से मार्केट ऊपर गई, नीचे आई, फिर ऊपर गई, इसने एक double top type scenario create करा। अब ये दोबारा अपने प्रीवियस लेवल्स तक आ सकती है, मतलब दोबारा इस लेवल तक मार्केट आ सकती है, ठीक है। अब सस्टेन कहां करेगी, क्या डायरेक्टली यहां पर आ जाएगी? नहीं, सस्टेन करने के लिए भी एक जोन है। इस जोन पे अगर आप नजर डालेंगे तो ये एक जोन है, आप देख पा रहे हैं इस लेवल से एक अपमूव आई, एक फॉल आया, तो एग्जैक्ट इसी लेवल से हम लोगों ने एक दोबारा अपमूव देखी ना, तो अगर मार्केट यहां से फॉल करती है तो पहला टारगेट इसका होगा 14,500 रुपीस का। क्या बनना बोला मैंने, 14,500 रुपीस का इसका फर्स्ट टारगेट होगा और यहां से शायद एक हल्का सा बाउंस हमें देखने को मिल जाए।
उसके बाद अगर ये दोबारा इस लेवल को ब्रेक करती है तो हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं इसका जो नेक्स्ट टारगेट होगा वो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हो सकता है 14,200 रुपीस का। 14,200 रुपीस तक भी इंडेक्स या निफ्टी जा सकता है अपने डबल टॉप के पैटर्न को कंप्लीट करने के लिए। दूसरी बात, अगर मैं डबल टॉप पैटर्न या डबल बॉटम पैटर्न के ऊपर एक चार्ट पे आप लोगों को एक प्राइस एक्शन का एक स्ट्रैटेजी समझाऊंगा, डोंट वरी, मैं इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो भी आप लोगों के लिए लेकर आने वाला हूं। बट हम लोग जनरली ट्रेड कैसे करते हैं डबल बॉटम को? या तो हम लोग ट्रेड करते हैं कि हम लोग देखते हैं एक एग्जैक्ट डबल टॉप बना, उसके बाद हम लोग देखते हैं एग्जैक्ट अपने रेजिस्टेंस से एक गैप डाउन ओपनिंग हो और एक बियरिश कैंडल हो। हम लोगों ने यहाँ पर क्या देखा, मैं आप लोगों के लिए ये रिमूव कर देता हूँ। हम लोगों ने यहाँ पर देखा इसने गैप डाउन ओपनिंग तो डेफिनेटली दी है, बट एक बियरिश कैंडल नहीं थी, तो हम लोगों ने कोई ट्रेड नहीं लिया। इसके अलावा हम लोगों ने जब ये वाली कैंडल देखी जो कि दोबारा गैप डाउन दिखी और नीचे की तरफ जा रही थी, हम लोगों को पता चल गया कि ये डबल टॉप पैटर्न को सीरियसली फुलफिल कर सकती है। ओके, आई होप आप लोग मेरी बात को समझ पा रहे होंगे मैं किस तरीके से आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। अब यहां पर ट्रेड कैसे करेंगे? सो, ये मेरा बॉटम है एंड इस लाइन को कनेक्ट ज्वाइन करते करते मैंने एक ट्रेंड लाइन को ड्रॉ करा है। जब मैंने ट्रेंड लाइन को ड्रॉ करा है तो हमें ट्रेड कैसे करना होता है, जब ये ट्रेंड लाइन ब्रेक होती है, इस ट्रेंड लाइन के ब्रेकडाउन पे हम लोग ट्रेड करते हैं। हमारा फर्स्ट टारगेट होता है ये एंड हमारा सेकंड टारगेट होता है ये वाला लेवल। आई होप आप लोग पॉइंट समझ गए होंगे किस तरीके से आपको स्ट्रैटेजी बना के चलनी है। अब अब मैं चलता हूं इसको थर्टी मिनट्स के पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे। सो पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे मैं देख रहा हूं कि इसने इस लेवल का ब्रेकडाउन दे दिया है। एक स्ट्रॉन्ग कैंडल के साथ, रेड कैंडल की कैंडल के साथ इसने एक ब्रेकडाउन दिया है। अगली कैंडल इसके नीचे नहीं गई है, आप देख रहे हैं अगली कैंडल इस लेवल के नीचे नहीं गई है, मतलब ब्रेकडाउन कैंडल के नीचे नहीं गई है। उसके बाद हम लोगों ने एक अप मूव देखी है। अब आपको ट्रेड किस तरीके से करना है, अब आपको ट्रेड करना है जब ये वाली कैंडल, ये जो एक स्ट्रॉन्ग कैंडल बियरिश कैंडल बनी है, इसने जो इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन दिया, जब ये इस ट्रेंड लाइन के नीचे जाएगा, पंद्रह मिनट की क्लोजिंग मिलेगी, आप निफ्टी को शॉर्ट कर सकते हैं फॉर अ टारगेट ऑफ 14,500 और 14,200 का। सेकेंड चीज आप लोग क्या कर सकते हैं, मैं एक यहां पर आप लोगों के लिए एक जोन क्रिएट कर रहा हूं कि अगर कभी भी यहां पर आए, ठीक है, इस लेवल पे आता है, मतलब बाय चांस अगर इस लेवल पे आता है तो हमें देखना है कोई एक इनडिसाइसिव कैंडल यानी कि शूटिंग स्टार भी अगर हम लोगों को देखने को मिल जाती है तो भी हम लोग ट्रेड कर सकते हैं। शूटिंग स्टार किस तरीके की दिखेगी आप लोग देखिएगा, कुछ इस तरीके की आपको एक शूटिंग स्टार कैंडल दिख सकती है, ठीक है। इस तरीके की कैंडल अगर आपको टॉप में यहाँ पर बनते हुए देखने को मिलती है तो भी आप शॉर्ट कर सकते हैं। फर्स्ट टारगेट ये, second target 14,500 and third target is 14,200, 250 rupees का टारगेट। सो आई होप मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन कर दिया होगा किस तरीके से हम लोग निफ्टी पे शॉर्ट पोजीशन बना सकते हैं, ठीक है।
अब बात करते हैं कि और कहां तक ये जा सकता है, ठीक है। अगर ये यहां पर आता है तो एक बाइंग आ सकती है, डेफिनेटली एक बाइंग यहां पर आ सकती है, ठीक है। बट इसके बाद हम लोग डिसीजन लेंगे कि यहां से और ज्यादा नीचे जा सकता है या यहां से और ज्यादा ऊपर जा सकता है। बट हमारे लिए फर्स्ट टारगेट 14,500 है। उसके बाद मैं रेगुलर वीडियोस बनाता हूं तो मैं आप लोगों को अपडेट करते रहूंगा। बात करते हैं बैंक निफ्टी की, तो बैंक निफ्टी को चेक करते हैं, बैंक निफ्टी किस तरीके से परफॉर्म कर रहा है एंड इसके थ्रू हम लोग ने ऑप्शन स्ट्रैटेजी क्या बनाई है। ओके, सो अगर मैं बात करूं अकॉर्डिंग टू निफ्टी, तो मैं आप लोगों को अपने प्रीवियस वीडियोस पे रेगुलरली कह रहा हूं कि मेरे लिए बैंक निफ्टी पे कोई ट्रेड नहीं है, बैंक निफ्टी पे मैं ट्रेड कर ही नहीं रहा, बट मैं अकॉर्डिंगली उनके स्टॉक्स पे ट्रेड कर रहा हूं। For example Bank of India, Federal Bank हो गया, ये जो पीएसयू बैंक्स हैं इन पे मैं ज़्यादातर ट्रेड कर रहा हूं क्योंकि मुझे वो ज़्यादा स्टेबल लग रहे हैं according to Bank Nifty index. Okay, so यहां पे मैं आप लोगों के साथ अपनी स्ट्रैटेजी भी शेयर करने वाला हूं, प्लस जो मैंने क्लाइंट्स को दिया, क्योंकि मेरी स्ट्रैटेजी थोड़ी रिस्की है, मेरी स्ट्रैटेजी बहुत ज़्यादा रिस्की है, बट मैं वो स्ट्रैटेजी आप लोगों के साथ बता दूंगा एंड प्लस मैं आप लोगों को क्लाइंट्स वाली स्ट्रैटेजी भी बता रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर देखिएगा मैंने एक ट्रेंड लाइन को ड्रॉ करा हुआ है, आप यहाँ पर एक क्लियरली देख रहे हैं एक ट्रेंड लाइन को मैंने ड्रॉ करा हुआ है, वो हम इंडिकेट कर रही है कि यहाँ पर एक सेलिंग आ सकती है। अगर आप क्लियरली यहाँ पर देखेंगे, ये देख रहे हैं एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी है, ये इसका प्रीवियस स्विंग हाई है। निफ्टी की बात करें तो निफ्टी का प्रीवियस स्विंग हाई और जो अभी का हाई था दोनों मैच कर रहे थे, आसपास ही थे, तो हम लोगों ने कंसीडर करा double top type of pattern. यहां पर आप देख रहे हैं कि कितना ज्यादा इसके अंदर डाउन साइड है, तो यहां पर हम डबल टॉप नहीं कह सकते, बट हम ये कह सकते हैं कि लोअर हाई मेंटेन कर रहा है, लोअर हाई मेंटेन कर रहा है और एग्जैक्ट अपने इसी लेवल पे ये ट्रेड कर रहा है। और निफ्टी को अगर आप देखेंगे तो यहां से थोड़ा सा ज्यादा दूर था। So according to Nifty compare करें बैंक निफ्टी को तो बैंक निफ्टी ज्यादा वीक है, इसलिए ऑप्शन स्ट्रैटेजी या हेजिंग के लिए हम लोग इसको चूज कर रहे हैं, ये ज्यादा फॉल कर सकता है according to Nifty. Okay, I hope आप लोग मेरी ये बात समझ गए होंगे। इसके अलावा मैंने देखिए बॉटम से एक और ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी है जिसका हम लोगों को एक गैप डाउन के साथ ब्रेकडाउन देखने को मिला है, which is a very negative sign for Bank Nifty. अब बात करें कि बैंक निफ्टी कहां तक फॉल कर सकता है, तो बैंक निफ्टी अभी करंटली ट्रेड कर रहा है 32,450 रुपीस पे। मेरे को लगता है ये 32,200 से लेके 32,000 तक जा सकता है, मिनिमम टू मिनिमम 32,000 तक आराम से जा सकता है। जब ये 32,000 तक जाएगा तो शायद हम लोग एक बाउंस एक्सपेक्ट कर लें, बट अगर ये बाउंस नहीं आती है तो किस तरीके से ट्रेड लेना है, for that we are using a Fibonacci retracement ratio. Okay, अगर ये बेसिकली ब्रेक कर देता है 32,000 के नीचे अगर क्लोजिंग मिल जाती है तो our next target should be 31,200 rupees का। यस गाइस, यहां से ऑलमोस्ट 1200 पॉइंट की भी करेक्शन ये कर सकता है।
सो 1200 पॉइंट की अगर करेक्शन आती है तो हमारी स्ट्रैटेजी हमें एक अच्छा प्रॉफिट देकर जा सकती है। सो उसके बेसिस पे फिर हम लोग ट्रेड कर सकते हैं। सो आई होप मैंने आप लोगों को समझा दिया होगा किस तरीके से आपको काम करना है, किस तरीके से आप लोगों को यहाँ पर ट्रेडिंग करके चलना है। मेरे लिए अभी भी वीक है, हमारे लिए बाय सेटअप तभी जनरेट होगा जब ये 32,800 के ऊपर बैंक निफ्टी जाना जाता है और सस्टेन करता है। मेरे लिए सेटअप चेंज तभी होगा जब 32,800 का मेरा स्टॉप लॉस है, नॉट 800, 800 को टेस्ट कर सकता है, तो 850 मेरा स्टॉप लॉस है एंड मैं अपने नीचे शॉर्ट पोजीशन इनिशिएट करके रखा हूं। अब बात करते हैं कि हम लोग बैंक हमने हेजिंग कैसे करके चले। अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है हेजिंग कैसे करें अपने पोर्टफोलियो को। सो, मैंने यहाँ पर देख सकते हैं ऑलरेडी, ये देखिएगा मैंने यहाँ पर चार ऑप्शंस ओपन करके रखे हुए हैं, आप लोगों के सामने रखे हुए हैं। इन चार ऑप्शंस पे आप लोगों को ट्रेड करना है। फिर मैं बता भी दूंगा कि मैक्सिमम रिस्क कितना है, मैक्सिमम प्रॉफिट कितना है, कितने फंड्स की नीडेड होगी, ये सारी चीजें आप लोगों को मैं यहाँ पर बता दूंगा। मैं ये भी बता दूंगा कि मैंने अपने क्लाइंट्स को कितने रुपए में ये ट्रेड दे रखा है। ओके, सो यहाँ पर आप देख सकते हैं, सबसे पहले आप देखिएगा मैंने दो एक्सपायरी चूज करी है, एक तो वीकली एक्सपायरी जो कि नेक्स्ट वीक है ट्वेंटियथ की, और एक मई मंथली एक्सपायरी। ठीक है, सो यहाँ पर हम लोगों को तीन ऑप्शंस को बाय करना है और एक ऑप्शन को सेल करके चलना है। ये स्ट्रैटेजी हमारी इस तरीके से बनेगी। ठीक है, सो आप सबसे ऊपर देख रहे होंगे 32,800 का कॉल ऑप्शन है जो कि ट्वेंटियथ मई का है। ट्रेड कर रहा है अभी करंट प्राइस इसका ट्रेड कर रहा है 343 पे, 343 पे ट्रेड कर रहा है। आप इसको बाय करके चल सकते हैं। ठीक है, इसको बाय करके चल सकते हैं। उसके आगे आप 32,000 की पुट ऑप्शन को बाय करके चल सकते हैं, प्लस आप 31,800 की पुट ऑप्शन को बाय करके चल सकते हैं। एंड ये तीनों को बाय करना है। उसके अलावा आपको 33,300 की कॉल ऑप्शन को जो कि ट्वेंटियथ एक्सपायरी की है, जो रीसेंट एक्सपायरी की है, आपको उसको शॉर्ट करके चलना है। अब ये क्या है, ये एक बियरिश स्ट्रैटेजी है। इस बियरिश स्ट्रैटेजी के अंदर भी हम लोगों ने हेजिंग कर रखी है। ठीक है, कि बाय चांस अगर मार्केट ऊपर चली जाएगी तो ये हमें ज्यादा लॉस ना दे। इसके अंदर भी मैंने एक हेजिंग कर रखी है, वो भी मैं आपको बताता हूं। ओके, यहां पर हम लोग देख सकते हैं सबसे पहले हम लोगों ने एक 32,800 का कॉल ऑप्शन बाय करा हुआ है। इसका रीजन क्या है, क्योंकि मेरा जब एक स्टॉप लॉस है 32,800 का, तो मैंने वहां का एक कॉल ऑप्शन बाय कर लिया है। 32,800 का कॉल ऑप्शन बाय करने का मतलब क्या होता है कि मुझे एक्सपेक्टेड है कि ये इसके ऊपर जाएगा, बट मेरा जब वो स्टॉप लॉस है तो अगर मैंने इसका ये बाय करा हुआ है, बाय चांस अगर 32,800 के ऊपर जाएगा, क्योंकि मेरा वो स्टॉप लॉस इसीलिए है कि अगर उसके ऊपर गया तो एक शार्प रैली हम लोग देख सकते हैं। सो अगर उसके ब्रेकआउट देता है 32,800 का स्टॉप लॉस हमारा हिट करता है, तो वहां पे ये जो कॉल ऑप्शन है ये हमें अच्छा प्रॉफिट दे सकता है, जो कि हमें ये तीनों ऑप्शन लॉस में दे रहे होंगे तो हमारा जो लॉस है वो कम हो सकता है। तो इसीलिए मैंने कॉल ऑप्शन को बाय करा हुआ है कि बाय चांस अगर रिवर्स करता है तो हम रिस्क फ्री रहेंगे, मतलब हम लोगों को कम रिस्क होगा। इसके अलावा मैंने 32,000 का पुट ऑप्शन बाय करा हुआ है, क्योंकि हम लोगों को डेफिनेटली लग रहा है कि फर्स्ट टारगेट 32,000 है, अगर उसे ब्रेक करता है तो 31,200 का है। तो उसके साथ मैंने 32,000 की पुट ऑप्शन के साथ ही साथ मैंने 31,800 का पुट ऑप्शन भी बाय करा हुआ है। दोनों मैं कर सकता था तो मैं दो ऑप्शन दो लॉट बाय कर सकता था 32,000 के, बट मैंने अलग अलग स्ट्राइक प्राइस चूज करी है। बट आप यहाँ देखिएगा, नोट करिएगा, मैंने ये मई एंड की करी है, ना कि मैंने ट्वेंटियथ मई की करी है। मैंने मंथली एक्सपायरी की करी है, वीकली एक्सपायरी के लिए नहीं करा है। उसके अलावा मैंने ट्वेंटियथ मई का 33,300 का कॉल ऑप्शन सेल करा हुआ है, 33,300 का कॉल ऑप्शन सेल करा हुआ है। ये क्यों करा हुआ है? मैंने आपसे बोला अगर 30, पहले समझिएगा कि 33,300 का कॉल ऑप्शन सेल करा हुआ है। अगर कॉल को सेल करते हैं यानी कि हम लोग बियरिश है मार्केट के अंदर, कॉल बाय बुलिश होता है, कॉल सेल बियरिश होता है, तो मतलब ये स्ट्रैटेजी बियरिश वाली है। बट मैंने एग्जैक्ट 33,300 ही क्यों लिया है, इसका रीजन इसलिए है कि अगर ये 32,800 के ऊपर चले जाता है तो ये आराम से 33,300 तक आराम से जा सकता है। सो, इसीलिए मैंने उस लेवल की उस लेवल की मैंने एक कॉल ऑप्शन को सेल करा हुआ है कि अगर ये ट्वेंटियथ मई तक, मतलब बाय चांस अगर ये ट्वेंटियथ में वीकली एक्सपायरी जो आने वाली है उससे पहले पहले अगर ये ट्वेंटी थर्टी टू थाउजेंड एट हंड्रेड के ऊपर चले जाता है तो हमारा तो वहां पर हम लोग देख सकते हैं कि ऊपर बढ़ना स्टार्ट करेगा तो 33,300 हमारा टारगेट होगा। बट हम लोगों को इस पे पूरा प्रॉफिट हो सकता है अगर ये ट्वेंटियथ की एक्सपायरी 33,300 के नीचे हो जाती है। तो ये पूरी स्ट्रैटेजी बना रखी है, मैं बताता हूं क्या है, अब आराम से समझाता हूं इजी लैंग्वेज पे। ये जो 33,300 की कॉल ऑप्शन है जो अभी आप लोगों को 173 पे दिख रही है, ये आप लोगों की जीरो हो जाएगी, ठीक है। तो आप लोगों की within two days three days zero हो जाएगी, तो ये आपको पूरा का पूरा का पूरा प्रीमियम आपको मिल जाएगा। इसके अलावा 32,000 की पुट ऑप्शन है, ये आप लोगों की ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट डबल हो जाएगी एंड 31,800 की पुट ऑप्शन भी आप लोगों को अच्छा प्रॉफिट देगी। इसके अलावा जो 32,800 का कॉल ऑप्शन अगर हमारे अकॉर्डिंग मार्केट नीचे गिरती है तो ये आराम से 150 या 100 रुपये में रह जाएगा, तो इस पे हम लोगों को ज़्यादा लॉस होगा। बट इस पे हम लोगों को हैवी प्रॉफिट्स होंगे, तो हैवी प्रॉफिट्स के चक्कर में हम लोग यहां पर एक लॉस ले सकते हैं। तो हमारी एक स्ट्रैटेजी ये बन चुकी है। I hope आप लोग समझ गए होंगे। अब बात करते हैं सर मार्जिन कितना लगेगा। आराम से पचास हजार के अंदर आप ये स्ट्रैटेजी लेकर चल सकते हैं। सर मैक्सिमम रिस्क कितना है? मैक्सिमम रिस्क इसका बीस हजार के अंदर है। बीस हजार से ज्यादा का रिस्क हो ही नहीं सकता इस स्ट्रैटेजी के अंदर।
सर मैक्सिमम प्रॉफिट कितना है अगर मार्केट क्रैश कर जाती है? तो आप लोगों को क्रैश करने में ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो कि दो से ढाई लाख रुपए का भी आपको प्रॉफिट हो सकता है। यस, अगर मार्केट अच्छा खासा, मतलब अगर मार्केट बाय चांस अट्ठाईस हजार में आ जाए तो आप लोगों को दो ढाई लाख रुपए का भी प्रॉफिट हो सकता है। बट यहाँ पे हम लोग इतना लेवल नीचे नहीं गिर रहे हैं, हम लोग मान के चल रहे हैं थर्टी वन थाउजेंड ही मैक्स है, तो वहां पर हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि पचास से सत्तर हजार के बीच में हम लोगों को प्रॉफिट हो सकता है। और वो जो प्रॉफिट होगा प्लस जो हमारी पोजीशन में हम लोगों को लॉसेज हो रहे होंगे वो हेज करके हम लोग सेफ साइड में रहेंगे। ठीक है, तो ये एक पूरी स्ट्रैटेजी बना रखी है। अब मैं बात करता हूं कि मैंने कौन सी स्ट्रैटेजी ले रखी है पर्सनली। ठीक है, ये तो मेरे खुद के पास है, बट मैंने कौन सी पर्सनली स्ट्रैटेजी ले रखी है वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। Okay, just give me a second guys. Yes, so probably probably अगर मैं आप लोगों को बताऊं तो यहां पे मैंने क्या कर रखा है, मैंने बैंक निफ्टी के टेन लॉट्स को शॉर्ट कर रखा है। मैंने क्या कर रखा है, मैंने बैंक निफ्टी के टेन लॉट्स को शॉर्ट कर रखा है, प्लस मैंने एक्सिस बैंक का फ्यूचर शॉर्ट कर रखा है दो लॉट। मैंने एक्सिस बैंक के फ्यूचर को दो लॉट को शॉर्ट कर रखा है। मैंने मतलब थर्सडे के मार्केट पे ही करा था, जब हम लोगों ने देखा था एक दोबारा गैप डाउन दिखा था। मैं आप लोगों को एक बार और शो कर देता हूं। ठीक है, ये देखिएगा, ये इसने एक फॉल करा, ये देख रहे हैं, इसने ट्रेंड लाइन को ब्रेक करने की कोशिश करी थी, इसने अराउंड करा था इलेवेंथ मई को, उसके बाद ऊपर चला गया। मैंने कोई ट्रेड नहीं लिया, वरना मैं इलेवेंथ मई को ही ट्रेड ले रहा था जो ये फॉल आया था। बट ट्वेल्थ मई को जब हम लोगों ने गैप डाउन ओपनिंग देखी और वो गैप डाउन ओपनिंग से कंटिन्यूसली नीचे जा रहा था, तो मैंने यहां पे अराउंड थर्टी टू थाउजेंड सिक्स फोर्टी के आसपास मैंने यहां पर एक शॉर्ट, नहीं नहीं सॉरी, यस थर्टी टू थाउजेंड फाइव एट्टी के आसपास मैंने एक शॉर्ट पोजीशन ली है बैंक निफ्टी फ्यूचर्स के अंदर। टेन लॉट्स मेरे शॉर्ट हैं। इसके अलावा मैंने एक्सिस बैंक भी शॉर्ट करके रखा हुआ है। मैं पांच वीडियो, पांच जो स्टॉक्स आप लोगों को आज सजेस्ट करूंगा उस पर मैं बताऊंगा क्यों एक्सिस बैंक मैंने ले रखा है। एंड इसके अलावा मैंने फेडरल बैंक का एक लॉट फ्यूचर का बाय कर रखा है। सुनिए, एक मैंने फेडरल बैंक का एक लॉट फ्यूचर का बाय कर रखा है, वो तो मैंने नीचे ही बाय करा हुआ था, अराउंड एट्टी पॉइंट समथिंग पे बाय करा हुआ है, एट्टी पॉइंट समथिंग पे, अभी पता नहीं कितने पे ट्रेड कर रहा है। एंड प्लस मैंने एक्सिस बैंक के दो लॉट शॉर्ट करे हुए हैं, प्लस मैंने टेन लॉट्स बैंक निफ्टी फ्यूचर के शॉर्ट करे हुए हैं, और मैंने बैंक ऑफ इंडिया कैश में बाय करा हुआ है। आप पॉइंट समझ रहे हैं, बैंक ऑफ इंडिया कैश में बाय करा हुआ है। तो ये एक मैंने पूरी स्ट्रैटेजी बना के चल रहा हूं। अब अगर कल मुझे गैप डाउन दिखना है तो डेफिनेटली एक अच्छा प्रॉफिट मुझे बैंक निफ्टी के फ्यूचर्स में हो सकता है, प्लस मुझे एक्सिस बैंक भी अच्छा खासा नीचे करेगा तो उस पर भी हो सकता है। प्लस उसको हेज करने के लिए अगर बाय चांस ऐसा नहीं होता तो उसको हेज करने के लिए फेडरल बैंक और बैंक ऑफ इंडिया मेरे लिए स्ट्रॉन्ग है, तो मैंने उन दोनों पे एक बाइंग पोजीशन इनिशिएट करी हुई है। सो ये मेरी स्ट्रैटेजी है और ये मेरे क्लाइंट्स की है।
ठीक है। तो आई होप आप लोगों ने इस वीडियो में कुछ सीखा होगा, समझा होगा। एंड अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई तो डेफिनेटली आप हमें बता सकते हैं कमेंट सेक्शन के अंदर। और मैं आप लोगों से मिलूंगा अराउंड 9 बजे आज रात को, जब मैं आप लोगों को 5 स्टॉक्स बताऊंगा जो आप कल मार्केट पे ट्रेड कर सकते हो, ठीक है। So guys thank you so much, thank you so much. आप लोगों ने ये वीडियो को समझा, सुना और मेरी बातों को ध्यान से समझा। आई होप आप लोगों ने आप कुछ सीखा होगा। सो मैं shivansh bhasin आप लोगों से मिलता हूँ बाद में नेक्स्ट वीडियो पे। तब तक के लिए बाय बाय।